हेलो बच्चों, हाउ आर यू, कैसे हैं आप लोग बच्चों? पिछले क्लास में हम लोग सॉल्यूशन चैप्टर का एनसीईआरटी एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे थे बच्चों, जिसमें अभी तक हम लोग दो पार्ट में सॉल्व किए। क्वेश्चन नंबर 15 तक कल हो चुका था। आज मैं कंटिन्यू करूंगा बच्चों एनसीईआरटी चैप्टर 2 यानी सॉल्यूशन चैप्टर का एनसीईआरटी एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 16 से मैं आज कंटिन्यू करने वाला हूं। तो आप सभी लोग लाइव से कनेक्ट हो जाइए, फिर मैं क्लास कंटिन्यू करता हूं। मैक्सिमम लोग जुड़ जाइए और जो लोग जुड़े हैं अपने ग्रुप में अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें, जिससे सारे बच्चे जुड़ जाएं, फिर मैं कंटिन्यू करूं। क्वेश्चन बच्चों मैं लिख रहा हूं, तब तक आप लोग जुड़ते रहिए। क्वेश्चन अगला है sixteenth, heptane, heptane and octane, heptane and octane form, form an ideal solution, form an ideal solution. Heptane और ऑक्टेन दोनों मिलकर के आइडियल सॉल्यूशन बना रहे हैं। एट 373 केल्विन, अगर से 373 केल्विन की बात करें, the vapour pressure, the vapour pressure of the, of the two liquid, vapour pressure of the two liquid component, vapour pressure of the two liquid component, components are, are 105.2 kilopascal and forty eight point, forty six point eight kilopascal respectively, respectively. What will be, what will be the vapor pressure, the vapor pressure of a mixture, vapor pressure of a mixture of 26 gram of heptane, of heptane and 35 gram of octane. तो क्वेश्चन काफ़ी लंबा लग रहा है, तो आपको कोई मतलब कंफ्यूजन नहीं होगा, समझिएगा क्वेश्चन क्या कह रहा है। मैक्सिमम लोग जुड़ जाइए, फिर इस क्वेश्चन को मैं कराता हूँ। Good morning, good morning Akshita. देखिए मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ, समझिए। देखिए heptane and octane form two Form an ideal solution. Ideal solution बना रहे हैं दोनों मिल करके। At 373 kelvin vapour pressure of two liquid are 105.2 and 46.8 kilopascal respectively. What will be the vapor pressure of mixture of 26 gram of heptane and 35 gram of octane? तो समझिएगा ध्यान से, इसमें दो का वेपर प्रेशर दिया है, दो कंपोनेंट का, यानी प्योर फॉर्म में कम दिया गया है वेपर प्रेशर। तो अकॉर्डिंग टू राउल्ट लॉ अगर बात करें तो आपको अभी पता है, पहले आप जो जो दिया है उसको लिखिए। देखो मॉलिक्यूलर वेट अगर हम बात करें, वेट दिया है किसका, वेट ऑफ हेप्टेन। बताइए हेप्टेन का वेट कितना दिया है, weight of heptane equal to 35 gram. समझ में आया? चलिए मॉलिक्यूलर वेट निकाल लो हेप्टेन का, तो molecular weight of heptane, heptane का फार्मूला सी सेवन एच सिक्सटीन, यही हेप्टेन का मॉलिक्यूलर फार्मूला होगा। तो इसका जब मॉलिक्यूलर वेट निकालेंगे, सॉल्व करेंगे बच्चों, तो बारह, twelve into seven, eighty four और प्लस सोलह यानी हंड्रेड, हंड्रेड ग्राम हो जाएगा। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इसका मोल निकाल लें। Number of mole of C seven H sixteen निकालोगे तो थर्टी फाइव डिवाइड कर दो, कितने से, हंड्रेड से, इक्वल हो जाएगा बच्चा लोग zero point two six mole. Heptane का पूरा डिटेल्स, वेट, मॉलिक्यूलर वेट और मोल हम निकाल चुके हैं। कितने लोग आ चुके हो बच्चों? सर हेप्टेन का ट्वेंटी सिक्स ग्राम है, ट्वेंटी सिक्स ग्राम, हाँ हाँ sorry sorry, twenty six gram heptane, twenty six, हाँ इसको सॉल्व करिए फिर से, ट्वेंटी सिक्स डिवाइड कर दो हंड्रेड से तो आ जाएगा, ये इधर जाएगा तो हो जाएगा zero point two six, sorry इतना मोल आ गया। ठीक है, अब देखो ये मोल हमें हेप्टेन का मिल गया। अब हम ऑक्टेन का वेट देखें तो weight of octane, weight of octane कितना दिया है, thirty five gram, thirty five gram. Molecular weight बता दो ऑक्टेन का, मॉलिक्यूलर वेट ऑक्टेन का कितना, सी एट एच एटीन का मॉलिक्यूलर वेट अगर हम सॉल्व करेंगे बच्चों तो आ जाएगा one one four gram पर मोल, ग्राम पर मोल में ये। ठीक है, तो ये भी हम निकाल लिए। अब मोल निकालो, number of mole of octane क्या होगा, सी एट एच एटीन का mole thirty five divide by one one four, और इसको सॉल्व करेंगे आप तो आंसर बताइए, कैलकुलेटर के अकॉर्डिंग आप सॉल्व कर सकते हैं, जीरो पॉइंट थ्री वन ये इसका मोल आ गया। तो हम दोनों कंपोनेंट का मोल निकाल लिए। क्यों मोल निकालना पड़ रहा बच्चों? क्योंकि हमें जो है मोल फ्रैक्शन की ज़रूरत पड़ेगी। जो राउल्ट लॉ के अकॉर्डिंग हम लोग पढ़े हैं, P A equal to P A naught dot X A या P B equal to P B naught dot X B, तो मोल फ्रैक्शन चाहिए। तो मोल फ्रैक्शन निकालने के लिए बच्चों हमें मोल की ज़रूरत पड़ेगी, तो दोनों का मोल मैंने स्टार्टिंग में ही निकाल लिया। बात समझ में आया? अब देखिए, अब ये बताइए आप, अब दोनों का मोल अगर आपने निकाल लिया तो अब आपको यहाँ पी ए ना, P A equal to P A naught dot X A, ये तो पता है, P A naught dot X A, X A आपको निकालना है, एक्स ए आप भी आप निकाल सकते हो आसानी से। तो अब यहाँ ये बताइए, अब आपको पी ए नाट कितना दिया हुआ है, one zero point one zero five point two, और पी बी नाट दिया है इतना, ये प्योर फॉर्म में है ना, अलग अलग कंपोनेंट है तो प्योर फॉर्म, और P A naught P B naught pure form का वेपर प्रेशर है। तो अब यहाँ अगर हम डायरेक्ट रखें तो हम इंडिविजुअल देख लेते हैं, जैसे P A naught equal to question में दिया है one zero five point two kilo pascal, तो हम यहाँ से एक्स ए निकाल लें, एक्स ए इक्वल टू क्या हो जाएगा, N A divide by N A plus N B हो जाएगा कि नहीं, बोलिए। तो एन ए कितना है बच्चों, बोलो, zero point two six divide by zero point two six plus zero point three one, तो सॉल्व करोगे तो zero point four five six आ जाएगा। बात समझ में आया? तो ये मोल फ्रैक्शन ऑफ ए आ गया, पी ए दिया तो यहाँ से पी ए हम निकाल लेंगे, निकल जाएगा कि नहीं P A, P A naught, P A naught होता है P A naught dot X A, तो हम क्या करेंगे, पी ए निकालेंगे। पी ए नाट कितना है, एक सौ पाँच दशमलव दो इंटू मोल फ्रैक्शन निकालो zero point four five six, तो इसको सॉल्व करोगे तो क्या आ जाएगा पी ए, बोलो। इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो हो जाएगा forty seven point nine seven आ गया पी ए। बात समझ में आया? कोई दिक्कत? यस या नो कमेंट करके बताइए, कोई प्रॉब्लम? अब यहाँ देखिएगा, अब जब पी ए पता चल गया तो ऐसे आप पी बी निकाल लो ना, पी बी भी तो निकाल सकते हो बच्चों, और मोल फ्रैक्शन आप ए का पता है तो एक्स भी हमें पता चल जाएगा। तो मैं दूसरे पेज में करता हूँ, दूसरे पेज में कंटिन्यू करें बच्चों। देखिए दूसरे पेज में मैं कंटिन्यू करता हूँ। देखिए X B equal to one minus X A होगा तो वन माइनस ये कर दो zero point four five six, तो यहाँ से आपको एक्स बी मिल जाएगा। मिल जाएगा कि नहीं? एक्स बी क्या होगा बच्चा लोग, जीरो पॉइंट माइनस करो इससे, फोर फाइव फाइव आ जाएगा एक्स बी। तो अब ये बताइए कि P B equal to P B naught dot X B, यही तो पढ़े हो। पी बी not question में क्या दिया हुआ है बत, बता दीजिए, 46 दिया है, 46.8, और एक्स बी निकाल लो। एक्स बी आपने निकाला ही है, कितना, 0.544, पता चला? चलो मैं सॉल्व कर रहा हूं अक्षिता, देखो पी बी पता चल गया तो पी बी not और एक्स बी मल्टीप्लाई किया गया तो पी बी इक्वल टू कर दो तो क्या होगा, दोनों को मल्टीप्लाई करके मल्टीप्लाई करिए तो क्या होगा 25.46। अब यहाँ देखो आपने पी ए भी निकाल लिया, आपने पी बी भी निकाल लिया, आपने पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्टेन भी निकाल लिया और आपने partial pressure of sorry partial pressure of heptane भी निकाल लिया और आपने पार्शियल प्रेशर ऑफ ऑक्टेन भी निकाल लिया। तो टोटल प्रेशर बच्चा लोग, total pressure, total pressure equal to यानी टोटल प्रेशर ऑफ मिक्सचर यानी solution, total pressure of mixture यानी solution P S equal to क्या पढ़े हो, partial pressure of A plus partial pressure of B, या इक्वल टू पी ए के जगह पर P A naught dot X A plus P B naught dot X B, यही तो पढ़े हो। अच्छा इसको मैंने सॉल्व किया, कितना आया, अभी ऊपर आया देखिए 47.97, इसको अभी सॉल्व किया गया इतना आया, तो प्लस कर दो 27.46, तो दोनों को ऐड करोगे तो 73.43 kilo pascal, this is your answer. कोई दिक्कत बताइए, कमेंट करके बताइए, कोई प्रॉब्लम है इसमें, समझ में आ गया कि नहीं? हाँ 73.43 अंशित शेखर सही है, गुड वेरी गुड। हाँ अक्षिता का भी आंसर सही है, वेरी गुड। आगे बढ़े, बताइएगा अगला न्यूमेरिकल एनसीईआरटी क्वेश्चन नंबर 17 बताएं बच्चों, एस या नो कमेंट करिए। नो प्रॉब्लम, चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं। अगला न्यूमेरिकल है बच्चों, देखिएगा ध्यान से। अगला न्यूमेरिकल, अगला न्यूमेरिकल बच्चों मैं लिख रहा हूं, देखिए अगला क्वेश्चन है, ध्यान दीजिए, सेवनटीन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ देखिए क्या कह रहा है question. The vapour pressure of water, the vapour pressure of water is twenty दिया है, vapour pressure of water is 12.3 kilo pascal ये दिया है। ऐश्वर्देव गुड मॉर्निंग, अक्षिता सही, वेरी गुड। चलो आगे बढ़ते हैं। 12.3 kilo pascal at, at 300 kelvin, calculate 300 kelvin, calculate, calculate the vapour pressure of one molal, one molal solution of a, one molal solution of a non volatile, non volatile in it, non volatile solute in it. ठीक है, समझो। चलो ठीक है, हम आगे कंटिन्यू करते हैं। बताइए कितने लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं, कितने लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं बताइएगा, कितने लोग सॉल्व कर सकते हैं। चलो बच्चों मैं ट्राई करता हूं। देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले जो गिवन है डेटा उसको लिखना होगा। इसमें कौन-कौन डेटा गिवन है पहले उसको आप लिख लीजिए। कह रहा है कि vapour pressure of water is है 12.3 किलो पास्कल, तो इसका मतलब वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट दिया है, तो वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट यानी मैं रिप्रेजेंट करता था पी जीरो से, वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट को मैं पी जीरो से रिप्रेजेंट करता था, तो पी जीरो या P naught equal to 12.3 kilo pascal ये दे दिया है। उसके बाद अब आपसे कह रहा है कि calculate vapour pressure of one molal solution, यानी पी एस आपको बताना है, वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन आपको बताना है। अब बताना है और वन मोलल दिया है और ये इतने बस दिया है और कुछ हमें नहीं मिला है। अब इसका मैं सेंस आप समझिएगा, one molal, one molal solution means क्या होता है, वन मोलल सॉल्यूशन मीन्स क्या होता है बताइएगा बच्चों। वन मोलल सॉल्यूशन मीन्स होता है one mole solute present in, present in thousand gram solvent, present in thousand gram solvent. इसका मतलब बच्चों यही होगा कि वन मोल सॉल्यूट प्रेजेंट है कितने ग्राम सॉल्वेंट में, थाउजेंड ग्राम सॉल्वेंट में प्रेजेंट है। बात समझ में आया, कोई दिक्कत नहीं। अब इसका मतलब वन मोल यानी number of mole of solute मिल गया वन, मिल गया, कोई दिक्कत नहीं। अब ये बताओ, इसका मतलब ये हुआ एन बी अगर हमें निकालना है, वेट ऑफ सॉल्वेंट यानी वाटर का अगर मोल निकालना है तो weight of solvent divide by molecular weight, और वाटर यहाँ क्या है, सॉल्वेंट है। वाटर क्या है, सॉल्वेंट है, तो वाटर का वेट कितना है, थाउजेंड ग्राम, और वाटर का मॉलिक्यूलर वेट कितना होता है, एटीन। तो जब सॉल्व करोगे बच्चों तो फिफ्टीन पॉइंट फाइव मोल आ गया वाटर का, और सॉल्यूट का है वन मोल। कोई दिक्कत? हाँ, very good very good, Akshita सही बोल रही हो। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आपको number of mole of solute and solvent पता चल गया तो मोल फ्रैक्शन पता चल जाए, चल जाएगा। पी जीरो पता है, केवल पी एस निकालना तो डायरेक्ट सिंपल है। आप अकॉर्डिंग टू राउल्ट लॉ लिखोगे P naught minus P S divide by P zero equal to number of mole of solute divide by number of mole of solute plus number of mole of solvent कर दिया। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम नहीं। अब इसको सॉल्व करो, पी जीरो दिया बच्चों कितना, ट्वेल्व पॉइंट थ्री माइनस कर दो, पी एस आपको निकालना है, डिवाइड कर दो twelve point three equal to number of mole of solute one, one plus fifty five point five रख दिया, और यहाँ इसको सॉल्व करोगे तो पी एस इक्वल टू आ जाएगा बच्चों twelve point zero eight kilo pascal. कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम? कितने लोगों को समझ में आया बताइएगा, समझ में आया? आगे बढ़ रहे हैं बच्चों, कोई डाउट, कोई प्रॉब्लम? नोट्स में आप ऐड कर लीजिएगा, न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट है, आपके बोर्ड एग्जाम में आ सकता है, तो स्क्रीनशॉट लीजिए और इसको आप अच्छे से अपने नोट्स में ऐड कर लीजिएगा। ठीक है स्वरदीप, डेली आया करो, लाइव क्लास लिया करो, लाइव से फ़ायदा होगा। वैसे तो आप कुछ भी पूछ सकते हो लाइव में ना, कमेंट करके आप अगर पूछोगे फिर मैं उसको रिवी-, रिवीजन करा दे-, देता हूँ, इसलिए आप लाइव क्लास अटेंड किया करो। चलो ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या कह रहा बच्चों, कैलकुलेट करिए, calculate the mass, calculate the mass of non volatile, non volatile solute. Non volatile solute का हमें बताना है बच्चों, क्या मास बताना है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट का मास बताना है, और जिसमें मॉलिक्यूलर मास दिया है forty gram per mole, which should, which should, should be, which should be dissolved, which should be dissolved in in 114 gram octane, जो 114 ग्राम ऑक्टेन में डिजॉल्व हो रहा है, to reduce to reduce its vapour pressure to 80%। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट। अब आप ध्यान से इसको देखिएगा, आपके सीबीएसई बोर्ड में ये क्वेश्चन आ चुका है और इस टाइप का क्वेश्चन नीट में ऑप्शनल क्वेश्चन बना करके देता है। तो नीट का जो क्वेश्चन आता है बच्चों, एनसीईआरटी अगर आप अच्छे से सॉल्व कर ले रहे हो कंसेप्चुअल समझ करके, तो आप नीट के क्वेश्चन को आसानी से डील कर ले जाओगे, जेईई मेंस के क्वेश्चन आप आसानी से डील कर ले जाओगे। लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर है, एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल को आप समझ करके नहीं सॉल्व कर पा रहे हो, इसका मतलब आपको प्रॉब्लम होने वाला है। तो बच्चों अब इसको हमें समझना है, इसको हमें समझना है, इस न्यूमेरिकल को कैसे डील किया जाए। तो ध्यान दीजिएगा बच्चों, देखिए अब ये कह रहा है calculate the mass of non volatile solute. Non volatile solute का मास हमें बताना है, जिसका मॉलिक्यूलर वेट दे दिया है कितना, 40 gram per mole, which should be dissolve in 114 gram octane. जो 114 ग्राम ऑक्टेन में डिजॉल्व हुआ और जैसे डिजॉल्व हुआ उसका बेसर, वेपर प्रेशर रिड्यूस होकर के 80% हो जा रहा है। ठीक है, तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, देखो मैथमेटिकली हमें परसेंटेज भी निकालना आना चाहिए। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले वेट ऑफ सॉल्यूट तो हमें निकालना है, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट का मास हमें निकालना है। वेट मास केमिस्ट्री में सेम होता है, फिजिक्स में अलग अलग। ठीक है, तो वेट ऑफ सॉल्यूट हमें निकालना है। मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट दे दिया है कितना बच्चों, 40 ग्राम पर मोल, ये भी दे दिया है। अच्छा, वेट ऑफ सॉल्वेंट दे दिया है वन वन फोर्टीन ग्राम, जो गिवन है मैं उसको लिख लूंगा। और मॉलिक्यूलर वेट अभी पिछले क्लास में ऑक्टेन का हम लोग निकाले थे वन वन फोर्टीन ही होता है। तो अब इन दोनों से number of mole N B निकाल लो, तो एन बी निकालोगे तो weight divide by molecular weight fourteen, one fourteen divide by one fourteen equal to one mole octane. तो सॉल्वेंट का मोल हमें पता चल गया, पता चला कि नहीं, यस या नो, कमेंट करिए जल्दी से। समझ में आया बच्चों सबको? हमें सॉल्वेंट का मोल पता चल गया, हमें सॉल्यूट का मास निकालना है, सॉल्यूट का मॉलिक्यूलर मास दिया है। और क्या कंडीशन है, अब यहाँ कह रहा है कि 80%, मतलब जब नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट किसी नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट जब मिक्स किया गया तो उसका वेपर प्रेशर डिक्रीज हो गया 80, vapour pressure decrease to 80%। तो वेपर प्रेशर जब डिक्रीज हो रहा तो अब ये बताइए हम स्टार्टिंग का वेपर प्रेशर कुछ मानेंगे तो मानना पड़ेगा, let, let vapour pressure of solvent, vapour pressure of solvent मैं मान लेता हूं बच्चों पी जीरो पी not. तो वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन मैं मानता था पी एस। अब यही पी एस क्या है? अब जब मान लेते हैं वेपर प्रेशर स्टार्टिंग का पी जीरो है तो पी जीरो का एट्टी परसेंट क्या होगा? पी जीरो का एट्टी परसेंट अगर आप निकालोगे तो P zero into eighty divide by hundred percent निकालना आता है। पी जीरो का eighty percent P zero into eighty divide by hundred करोगे बच्चों तो इसको हो जाएगा zero point eight zero P A. तो पी एस के जगह पर हम ये रख सकते हैं, रख सकते हैं कि नहीं? कोई दिक्कत बताइएगा, कोई प्रॉब्लम? चलिए अब क्या करेंगे बच्चों, अब इसको आप फार्मूले में रखिए। क्या फार्मूला हम लोग पढ़े थे? P zero minus P S divide by P zero equal to number of mole of solute, मतलब N A divide by N A plus N B. ये हमें पता है, पता है कि नहीं पता बताइए, पता है ना? अच्छा, इसके बराबर मैं लिख सकता हूं weight of solute divide by molecular weight of solute, और फिर डिवाइड कर दो weight of solute divide by molecular weight of solute plus weight of solvent divide by molecular weight of solvent. कोई प्रॉब्लम? नो। चलो ठीक है, अब हम यहाँ सारे गिवन डेटा को लिखेंगे। लिखेंगे कैसे लिखेंगे? P zero minus zero point P S के जगह पर हम ये वैल्यू रखेंगे तो zero point eight zero P zero और डिवाइड कर देंगे किससे? पी जीरो से डिवाइड करेंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे? इक्वल टू हो जाएगा वेट ऑफ सॉल्यूट हमें निकालना है और डिवाइड करो मॉलिक्यूलर वेट यानी फोर्टी, तो W A divide by forty molecular weight दिया है, फिर W A divide by forty और प्लस वेट कितना है, weight divide by molecular weight यानी कितना आया था वन मोल, तो डायरेक्ट हम यहाँ वन रख देते हैं, weight divide by molecular weight one. कोई दिक्कत बताइएगा बच्चों, कोई प्रॉब्लम? कोई प्रॉब्लम? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां से हम कॉमन ले लें, पी not P not अगर हम कॉमन बच्चों लेंगे तो क्या होगा? अब इसको मैथ वाले तो तुरंत सॉल्व कर लेंगे, डब्ल्यू ए आ जाएगा, कट जाएगा, लेकिन बायोलॉजी वालों को मैं बता रहा हूं कैसे। कॉमन लिया तो कॉमन ले, लेंगे बच्चों तो पी जीरो बाहर आया तो हो जाएगा one minus zero point eight zero और डिवाइड कर दोगे किससे, पी जीरो से, तो इक्वल टू हो जाएगा। अब इसको क्या करोगे, W A divide by forty divide by W A by forty और प्लस वन कर दिया। अब जब इसको सॉल्व करोगे बच्चों तो यहां ये ये कट जाएगा, कटा, और वन में से zero point eight zero minus करोगे तो बचेगा कितना, zero point two zero equal to कर दोगे weight of solute by forty by W A by forty और प्लस वन कर दो।
इतना करोगे तो अब क्या करोगे, यहाँ से बच्चों W आ जाएगा, कितना, 10 ग्राम आएगा। अब यहाँ तो मैथ वाले सॉल्व कर ले जाएँगे आसानी से, बायो वाले भी कर सकते हैं, बायो वाले इतने कमजोर नहीं है। फिर भी मैं इसको अगर कहिए तो आपको मैं सॉल्व करके आगे बता दूँ कैसे होगा, इधर उधर थोड़ा सा मल्टीप्लाई वगैरह करना पड़ेगा, बस हो जाएगा ना बच्चों। एस या नो, इसका कैलकुलेशन आगे बताएँ कि बस आंसर मैंने लिख दिया 10 ग्राम, यहाँ डब्ल्यू ए मिल जाएगा, W A weight of solute, non volatile solute का वेट आ जाएगा। कमेंट करके बताइए सबको दिक-, कोई दिक्कत है कि नहीं। अगर प्रॉब्लम हो तो मैं इस कैलकुलेशन को थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर दूँ। बताइए बच्चों, एस या नो, एस या नो। आगे बढ़ें, इसको नोट करिए जल्दी से, सब लोग नोट कर लीजिए, नोट्स में आपके होना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है, बोर्ड में बार बार आता है। ठीक है, आ गया, ओके। ये बहुत इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल, आपके बोर्ड में बार बार आता रहता है इस टाइप का न्यूमेरिकल, परसेंटेज टाइप का, यहाँ 80% या 70 कुछ भी हो जाएगा, तो इसी टाइप से कॉन्सेप्ट आप अप्लाई करके सॉल्व कर सकते हैं। चलो ठीक है, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा हूँ, ध्यान से समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में कैलकुलेशन ज़्यादा है तो ध्यान से आप समझिएगा। देखिए बच्चों, अगला न्यूमेरिकल मैं लिख रहा हूं। अगला न्यूमेरिकल अगर आज नहीं समझोगे तो आपको समझना ही पड़ेगा, और मैं गारंटी लेता हूं इतना सिंप्लीफाई करके पूरे यूट्यूब पर किसी का कोई वीडियो अपलोड नहीं है, आप देख सकते हो। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ मैं आपको बताने जा रहा हूं और यहाँ कैलकुलेशन है, बायो वाले तो जरूर देखेंगे। देखिए ए सॉल्यूशन, एक कोई सॉल्यूशन है, a solution containing, a solution containing, a solution containing 30 gram of non volatile, 30 gram of non volatile solute, 30 gram of non volatile solute exactly, exactly in 90 gram of water, 90 gram of water, 30 gram non volatile solute exactly mix किया गया किसमें, 90 ग्राम ऑफ वाटर में। हैज वेपर प्रेशर, उसका वेपर प्रेशर बच्चों देखा गया ऑफ 2.8 किलो पास्कल। जब 13 ग्राम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट को 90 ग्राम वाटर में मिक्स किया गया तो उसका वेपर प्रेशर देखा गया 2.8 किलो पास्कल। बात समझ में आया, कोई दिक्कत? Kilo pascal at 298 kelvin. Further फिर दोबारा क्या हुआ, further, further 18 gram water, 18 gram H two O water is, is then added, फिर दोबारा ऐड करो, is then added, is then added to to the solution, उस सॉल्यूशन में 18 ग्राम एडिशनल ऐड किया गया to the solution, then the, then the new, then the new vapour pressure, vapour pressure become, new vapour pressure हो गया 2.9, वेपर प्रेशर बढ़ गया, नया वेपर प्रेशर 2.9 केल्विन एट 298 केल्विन। कह रहा है कैलकुलेट करो बच्चा लोग, कैलकुलेट। पहला नंबर क्या कैलकुलेट करना है, molar mass, molar mass of solute बता दो। और सेकंड कह रहा है बच्चों वेपर प्रेशर ऑफ वाटर बता दो एट 298 केल्विन। ध्यान से समझिए, ध्यान से समझिएगा बच्चों। A solution containing 30 gram of non volatile solute exactly in 90 gram water. अगर 30 gram non volatile solute, good morning Arpit, कहाँ थे अभी तक? तुम्हारी पिटाई होने वाली है, बहुत ही लापरवाह हो गए हो, डाउट पूछते रहते हो लेकिन क्लास अटेंड नहीं करोगे तो कैसे हो पाएगा। समय से जो है अटेंड किया करो क्लास, ठीक है। चलो ठीक है, कल से अपने टाइम पर आ जाना। A solution containing 30 gram non volatile solute in 90 gram water has vapour pressure उसका 2.8 किलो पास्कल था। अब कह रहा है बच्चों कि दोबारा 18 ग्राम वाटर ऐड किया गया, ऐड किया गया उस सॉल्यूशन में, तो न्यू वेपर प्रेशर उसका 2.9 किलो पास्कल हो गया, 2.9 किलो पास्कल हो, हो गया। तो कह रहा है कि उस सॉल्यूट का मॉलिक्यूलर मास बताइए, मोलर मास बताइए, और उसका वेपर प्रेशर ऑफ वाटर क्या होगा, वाटर का वेपर प्रेशर क्या होगा। चलो ठीक है, कोई बात नहीं है, मैथ का क्लास था, ठीक है, केमिस्ट्री का क्लास समय से लिया करो, ठीक है, ओके। अब हम इसको सॉल्व करते हैं बच्चों। अब ध्यान दीजिए, हमें निकालना है molar, molar mass of solute. तो सॉल्यूट का मोलर मास अगर हमें निकालना है तो हमें जो है राउल्ट लॉ फॉलो करना है, P zero minus P S by P zero equal to mole fraction. तो अब हमें दो इक्वेशन बनाना होगा, कैसे समझिए, थोड़ा सा लेंदी टाइप का है, आप कंसंट्रेट रहिएगा और पॉइंट पॉइंट लिखते रहिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, नहीं तो आपको ऑफलाइन फिर से मुझसे पूछना पड़ेगा, तो मैं फिर बताऊंगा यूट्यूब पर आप जाकर के वीडियो देखिए, इसलिए कंसंट्रेट हो जाइए और आपको दोबारा ना इस क्वेश्चन को समझना पड़े। देखिए अब हमें निकालना चाहिए मोलर मास, क्वेश्चन का रहा मोलर मास ऑफ सॉल्यूट बता दो, यम ए हमें निकालना है, यम ए हमें निकालना है। बात समझ में आया? हमें सॉल्यूट का मोलर मास चाहिए और वेट ऑफ सॉल्यूट दिया है कितना, 30 ग्राम। वेट ऑफ सॉल्यूट दिया है कितना, 30 ग्राम। देखिए 30 ग्राम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिक्स किया जा रहा है। ठीक है बच्चों, चलो मैं दूसरे पेज में सॉल्व करता हूँ जिससे आप क्वेश्चन भी देखते रहिए। चलो मैं ले लेता हूँ वेट ऑफ सॉल्यूट कितना, 30 ग्राम वेट ऑफ सॉल्यूट दिया है। ठीक है, तो हम नंबर ऑफ मोल निकालें, number of mole of solute निकालें तो 30 बाई एम ए हो जाएगा मोल, यही तो मोल होगा। मोल क्यों निकालना पड़ रहा है? ठीक है, समझो एक बार क्वेश्चन मैं फिर से समझा दे रहा हूं, समझो। A solution containing 30 gram non volatile solute exactly in 90 gram water. कोई कंटेनर है बच्चों, कोई कंटेनर है, मान लेते हैं ये कंटेनर है, और इस कंटेनर में वाटर था 90 ग्राम, और वाटर जब 90 ग्राम था तो इसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिला दिया गया 30 ग्राम। ना-, नाइ-, 90 ग्राम वाटर था जिसमें 30 ग्राम सॉल्यूट मिलाया गया, तो इसका वेपर प्रेशर आया, पीएस आया बच्चों 2.8 किलो पास्कल था। ये क्वेश्चन कह रहा है। और फिर ये कह रहा है कि अब इसमें दोबारा फिर जब 18 ग्राम वाटर मिला दिया गया तो उसका पीएस का वैल्यू हो गया 2.9 किलो पास्कल हो गया। जब फिर वाटर मिला, जब फिर उसमें नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिला दिया गया, तो फिर कह रहा है कि जब इतना प्रोसेस आपने किया तो अब उस सॉल्यूट का मोलर मास बता दो और वाटर का वेपर प्रेशर यानी पी जीरो कितना होगा वो बता दो। समझ में आया? यही क्वेश्चन है। तो अब समझो, मैं एक एक करके इसको सॉल्व कर रहा हूं। देखिए, देखिए मोल हमें पता चल गया। अब मोल जब पता चल गया बच्चों तो हम जो है सॉल्वेंट का चेक कर लेते हैं। सॉल्वेंट का वेट कितना दिया है बच्चा लोग बताइए, सॉल्वेंट का वेट कितना, 90 ग्राम। देखो 90 ग्राम, थोड़ा सा नीचे करें, 90 ग्राम वाटर देखिए, सॉल्वेंट का वेट 90। अच्छा, मॉलिक्यूलर वेट सॉल्वेंट का कितना होता है, 18 ग्राम पर मोल होगा। तो एनबी निकाल लो, एनबी कितना होगा बता दीजिए, 90 बाई 18 इक्वल टू 5 मोल हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा। अब इक्वेशन फर्स्ट को मैं पहले फॉलो कर रहा हूँ, मतलब पहला कंडीशन मैं फॉलो कर रहा हूँ। पहला कंडीशन अब मैं अप्लाई करूंगा, now apply Raoult law, P zero minus P S divide by P zero equal to N A by N A plus N B. यही तो इक्वेशन बनेगा, यही तो बनेगा, बताइए। अब ये बताओ अब ये बताइए, मैं सारा मतलब गिवन डेटा यहाँ रखता हूँ, तो गिवन डेटा अगर बच्चों मैं रखूँगा तो क्या हो जाएगा, P zero minus P S कितना है, पी एस दिया है, स्टार्टिंग का पी एस कितना दिया 2.8 किलो पास्कल, तो P zero minus two point eight और डिवाइड बाई कर देंगे P zero equal to N A, मतलब weight of solute divide by molecular weight कितना थर्टी बाई एम ए लिखेंगे ना, और फिर थर्टी बाई एम ए और प्लस एन बी का वैल्यू कितना आया फाइव, प्लस फाइव कर देंगे, करेंगे कि नहीं करेंगे बताइए, हो जाएगा ना। अब यहाँ जो है आप क्या करो, अच्छा इसको मैं और क्या लिख सकता हूँ, इसी को मैं बच्चों लिख सकता हूँ P zero by P zero minus two point eight by P zero, कोई दिक्कत नहीं ना। तो थर्टी बाई एम ए और फिर वही थर्टी बाई एम ए और प्लस फाइव, तो ये पी जीरो पी जीरो कटेगा, कटेगा कि नहीं कटेगा बताइए। तो हो जाएगा one minus two point eight by P zero equal to हो जाएगा बच्चों thirty by M A by thirty by M A plus five, ये हो गया। बताइए कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम यहाँ तक कैलकुलेशन में? अब इसको उधर कर दें तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ बच्चों 2.8 divide by P zero equal to one minus thirty by M A by thirty by M A plus five. यहाँ तक कोई प्रॉब्लम, यहाँ तक कोई समस्या? चलो अब इसको मुझे सॉल्व करना है मैथमेटिकली। ये दो इक्वेशन बनेगा। पहला नंबर, पहले कंडीशन को फॉलो करके मैं एक सिंप्लीफाइड करके एक इक्वेशन लिखूंगा, क्योंकि हमें दोनों में मॉलिक्यूलर मास निकालना है, दो अननोन वैल्यू है, ना तो हमें, ना तो हमें पी जीरो पता है और ना ही हमें एम ए पता है, समझ रहे हो कि नहीं? ना तो पी जीरो पता, ना तो एम ए पता है, तो दो, अ, इक्वेशन हमें बनाना है, दो इक्वेशन बना करके तब कट करेंगे तब आंसर आएगा। तो अब पहले कंडीशन को फॉलो करके मैं इक्वेशन बना रहा हूँ। तो इक्वेशन इसको अगर सिंप्लीफाई करेंगे बच्चों तो 2.8 divide by P zero equal to, अच्छा इसको मैं लिख सकता हूँ, मैथमेटिक्स वाले बच्चे तो कर ले जाएंगे लेकिन बायो वाले नहीं कर पाएंगे, तो वन बाई वन लिख सकता हूँ कि नहीं, minus thirty by M A, thirty by M A divide by thirty by M A plus five. कोई समस्या? अब इसका जो हम एलसीएम लेकर के सॉल्व करेंगे, नीचे आ जाएगा बच्चों क्या आ जाएगा थर्टी बाई एम ए और प्लस हो जाएगा फाइव होगा। अच्छा ये वन है तो यहाँ वही नंबर लिखेंगे थर्टी बाई एम ए और प्लस फाइव। अब ये कट जाएगा तो इसका मतलब ऊपर वाला केवल लिख दे रहा है minus thirty by M A. ऐसे ही तो सॉल्व करते हैं एलसीएम लेकर के। अरे भाई वन है, वन एलसीएम लिया इतना आया और वन से जो है देखा गया तो वन है तो ये मल्टीप्लाई कर देंगे, फिर ये कट जाएगा, फिर जितना है उतना लिख देंगे। मैथमेटिक्स में ये कैलकुलेशन आपने सीखा है ना। तो अब इसको अगर बच्चों हम सॉल्व करेंगे, अगर इसको अगर सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, इसको सॉल्व करेंगे तो देखिए फिर आगे कंटिन्यू मैं कर लेता हूँ 2.8 बाई पी जीरो, और इसको अगर देखा जाए बच्चों तो ये 30 by M A and 30 by M A, ये प्लस और माइनस में है तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये कटेगा, कट जाएगा तो ऊपर केवल क्या बचा, 5 बचा, तो क्या हो जाएगा 5 by M thirty by thirty by M A, एक एम ए नीचे भी तो thirty by M A plus five, कोई दिक्कत यहाँ तक, कोई प्रॉब्लम। अब देखो बच्चों थोड़ा सा बोरिंग है, बहुत बड़ा ये कैलकुलेशन है, एनसीईआरटी में देखोगे समझ में नहीं आएगा, सॉल्यूशन आपको समझ में नहीं आएगा, इसलिए ध्यान से समझो और एक बार आप देखिए, दो बार वीडियो रिपीट करके देखोगे समझ में आ जाएगा। देखो अब इसको और सिंप्लीफाई करें तो सिंप्लीफाई अगर बच्चों हम करेंगे तो अब कैसे सिंप्लीफाई करेंगे, ऐसे कर सकते हो, बताइए इसको और सिंप्लीफाई किया जाए। सिंप्लीफाई करोगे तो क्या होगा, इसको हम ऊपर कर दें तो ऊपर करेंगे तो ऐसा हो सकता है ना, देखिए P zero by two point eight और उसको ऊपर करो उसको नीचे, तो थर्टी बाई एम ए और by five divide by five, कोई दिक्कत हम कर सकते हैं ना, ऐसा कोई समस्या नहीं है, ऐसा तो हम कर ही सकते हैं, क्यों, केवल सिंप्लीफाई करने के लिए किया जा रहा है। अब इसी को बच्चों हम लिख सकते हैं ऐसे, ये नीचे आ जाएगा तो thirty by thirty by M A M A into five लिख सकते हैं ना, इंटू फाइव और प्लस, प्लस क्या, प्लस फाइव लिख सकते हैं ना, कोई दिक्कत। अरे इसी को नीचे किया फाइव बाई फाइव हो जाएगा, तो five by five equal to क्या हो जाएगा, सॉल्व करिए जल्दी से, थर्टी बाई एम ए और ये हो गया, और फाइव बाई फाइव, ये फाइव बाई फाइव तो वन हो जाएगा, इसको वन कर देंगे अभी आगे ला करके, तो P zero by two point eight हो गया इक्वल टू वन है, और यहाँ देखिए फाइव और थर्टी कटेगा तो सिक्स आ जाएगा। ध्यान से देखिएगा, कैलकुलेशन है, मैथमेटिक्स वाले सॉल्व कर लिए होंगे। P zero by two point eight और ये वन बचा तो वन लिख दूंगा, प्लस ऊपर सिक्स बचा हुआ है तो सिक्स और नीचे एम ए बचा है तो एम ए। अब इससे ज़्यादा सिंप्लीफाई हम नहीं कर सकते हैं, एकदम सिंपल फॉर्म में आ गया। तो ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट बन गया। क्या बच-, बन गया बच्चों, इक्वेशन नंबर फर्स्ट बन गया। अब यहाँ देखो पी जीरो भी हमें नहीं पता है, यानी वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्वेंट भी नहीं पता है, और, और मोलर मास ऑफ सॉल्यूट भी नहीं पता है, तो एक इक्वेशन से थोड़ी लगेगा, दो अननोन इक्वेशन और दो वेरिएबल, तो मैथमेटिक्स वाले two variable two equation solve करना जानते हैं। तो अब सेकंड हम देखें, आफ्टर ऐड कर दो, 18 ग्राम वाटर ऐड किया गया ना। अभी तक तो जब 90 ग्राम वाटर था, 30 ग्राम नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट मिलाया गया, तब ये सिंप्लीफाई इक्वेशन बना। अब जब 18 ग्राम एडिशनल ऐड किया गया तब कैसे इक्वेशन बनेगा? तो देखो बच्चों आगे हम कंटिन्यू करते हैं। After adding, after adding, after adding 18 gram H two O, 18 gram water जब ऐड करोगे बच्चा लोग तो एन बी निकालो, एन ए तो, एन ए तो वही है, केवल वाटर मिलाया गया है, तो एन बी क्या होगा, 90 पहले से था, 18 और ऐड हुआ, डिवाइड बाई मॉलिक्यूलर वेट 18, तो सॉल्व करोगे 108 डिवाइड बाई 18 इक्वल टू सॉल्व करोगे तो आ जाएगा अट्ठारह छक्का एक सौ आठ, यानी 6 मोल आ जाएगा। बात समझ में आया? यानी अब सॉल्वेंट का कितना मोल हो गया, 6 मोल हो गया अगर 18 ग्राम और ऐड कर दिया गया तो एनबी हमें मिल गया। और अब सॉल्यूशन का जो पीएस है वो भी बढ़ करके कितना हो गया, 2.9, वेपर प्रेशर इंक्रीज हुआ है, तो यहाँ पीएस भी दिया है कितना अब 2.9 किलो पास्कल। तो अब वही सेम करना है बच्चों, जहां आपने सॉल्वेंट एनबी 5 लिखा था पिछले इक्वेशन में, अब दूसरे कंडीशन में 6 लिख दो, और जहां पीएस का वैल्यू आपने 2.8 लिखा था, देखो पीएस का वैल्यू 2.8 लिखे हैं, वहां आप कर दो 2.9। और ऐसा करने के बाद आप इसी सिंप्लीफाइड इक्वेशन को प्राप्त करोगे। और क्या होगा, जैसे यही तो आप इक्वेशन फॉलो करोगे, P naught minus P S divide by P zero equal to number of mole of solute divide by number of mole of solute N B, यही होगा। तो आप जब इसको रखोगे, पी जीरो पता नहीं है, पी एस कितना दे दिया 2.9 divide by P zero equal to number of mole of solute कितना है 30 बाई एम ए और divide by 30 by M A, और मोल ऑफ सॉल्वेंट हो गया 6 मोल। हुआ कि नहीं हुआ? अब इसी को सिंप्लीफाई करो तो इतने इस फॉर्म में आ जाना चाहिए। सिंप्लीफाई करोगे भाई, अरे यार देखो इधर ये वाला क्वेश्चन हम लोग यही तो किए हैं। देखो अब कितना स्टेप तुम्हें फॉलो करना होमवर्क करके, इसको प्रैक्टिस कर लेना, और इतना जब सॉल्व करोगे ये तो आपको ये इक्वेशन आएगा। तो यहाँ जो 6 है अब हो जाएगा 5, और जहाँ 2.8 है वहाँ हो जाएगा 2.9। तो सॉल्व करने के बाद जो इक्वेशन बनेगा, मैं डायरेक्ट इक्वेशन लिखता हूँ क्या बनेगा इसके बाद। इसको सॉल्व जब करोगे बच्चों तो सॉल्व करके डायरेक्ट मैं लिख देता हूँ P zero by two point nine, जहाँ 2.8 था इक्वेशन वहाँ 2.9 हो जाएगा इक्वल टू, और 1 प्लस जहाँ 5 था वहाँ, जहाँ 6 है वहाँ हो जाएगा 5 बाई एम M B हो गया, ठीक है। अब ये इक्वेशन नंबर सेकंड, ये इतना आप कैलकुलेशन इतना तो आप कर ही सकते हो। अभी बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा, पाँच सात वीडियो मिनट और इस क्वेश्चन में लग लग जाएगा अगर मैं इसको सॉल्व करूँगा। तो अब दो इक्वेशन बन गया, इक्वेशन नंबर फर्स्ट देखिए, इक्वेशन नंबर फर्स्ट बन गया और इक्वेशन नंबर सेकंड। तो अब आप करेंगे क्या, डिवाइड करिए, dividing, dividing equation first by equation second. Equation first को सेकंड से डिवाइड कर दो। तो फर्स्ट को लिख लीजिए पहले बच्चा लोग, P zero by two point eight equal to one plus, यही तो है, six by molecular weight of solute. Equation number first आपने लिखा और इसको डिवाइड कर दो इक्वेशन सेकंड, यानी P zero by two point nine equal to one by five by M B कर दिया इक्वेशन नंबर सेकंड। ठीक है बच्चों, बात समझ में आया कि नहीं आया बताइए। एम बी नहीं करो आप, एक ही सॉल्यूट है ना, तो सॉल्यूट एक ही है तो M A, sorry M A और एम ए, ठीक है। अब बताओ, अब इसको जब डिवाइड करोगे तो क्या होगा, डिवाइड करोगे तो ये एक कटेगा, पी जीरो पी जीरो कट जाएगा, कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा। तो अब इसको जब सॉल्व करोगे आप तो हो जाएगा, ये ऊपर जाएगा ये नीचे हो जाएगा, तो 2.9 डिवाइड बाई 2.8 इक्वल टू हो जाएगा, 8 इक्वल टू हो जाएगा। इसको जब आप सॉल्व करोगे तो one plus six by M A divide by one plus five by M A, इसको सॉल्व करिए। तो जब सॉल्व करोगे बच्चों तो क्या, कैसे सॉल्व करोगे इसको, इसको इधर कर दो तो 2.9 इस वाले पूरे सिस्टम को, इस सिस्टम को इधर कर दो तो one plus five by M A हो जाएगा, इक्वल टू इसको उधर कर दो तो 2.8 one plus six by M A हो जाएगा। भैया कैलकुलेशन है, थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा। अक्षिता तेईस ग्राम पर मोल, बहुत सही, वेरी गुड, अक्षिता का आंसर सही है, अक्षिता का आंसर सही है, वेरी गुड। दीपिका, अंकित शेखर, कैलकुलेशन सही नहीं है आपका, कैलकुलेशन सही करिए, बायोलॉजी लिए हो शायद। तो अब देखो मैं एकदम सिंप्लीफाई करके बायोलॉजी वालों के लेवल पर मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं। वैसे तो डायरेक्ट मैं अभी आंसर लिख देता, ये मैथ, ये केमिस्ट्री वालों का नहीं कैलकुलेशन है, ये मैथमेटिक्स में इतना आपको पता होना चाहिए, अर्थ क्लास तक आपको ये बताया गया है। तो जब इसका इसमें मल्टीप्लाई करोगे बच्चों तो हो जाएगा 2.9 और प्लस करोगे इसमें मल्टीप्लाई करोगे तो हो जाएगा 14.5 divide by molecular weight of solute, और इक्वल कर दो 2.8 और मल्टीप्लाई जब करोगे तो 16.8 डिवाइड बाई एम ए हो जाएगा। अरे भैया अब इस इक्वेशन को फॉल कर, फॉलो करके सॉल्व करके एम ए का वैल्यू निकाल लो तो निकल जाएगा आसानी से। यहाँ से एम ए का वैल्यू निकलेगा। अरे भाई इसको इधर करो तो इसको इधर करो, इसको इधर करो, तो इधर करोगे तो एम ए को कॉमन ले लो, कॉमन लेकर के सॉल्व करोगे तो एम ए का वैल्यू आ जाएगा 23 ग्राम, 23 ग्राम पर मोल। एम ए आ गया 23 ग्राम पर मोल। अर्पित का सही है आंसर, अक्षिता का आंसर सही है, अर्पित हाँ हो गया, ठीक है बाबू, तुम्हारा तो हो ही जाएगा, मैथमेटिक्स लिए हो, बायो वालों का नहीं हो पाएगा ना, तो इसलिए मैं पूरा डिटेल्स बता रहा हूँ। तो आ गया मॉलिक्यूलर वेट आ गया कि नहीं? अभी तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हम लोग सॉल्व किए, केवल क्या पता चला, मॉलिक्यूलर मास पता चला, ठीक है। अब क्या कह रहा है सेकंड में, क्या कह रहा है, आप जो है पी जीरो भी बता दो, तो आप क्या करोगे, पुटिंग कर दो ना, putting the value of, putting the value of M A in equation, equation first, equation first में एम ए का वैल्यू रख दो। तो बच्चा लोग यही तो पढ़े हो, P zero by two point eight equal to one plus six by M A, यही तो पहला इक्वेशन था। तो एम ए का वैल्यू अगर 23 रखोगे तो P zero by two point eight equal to one plus six by M A का वैल्यू क्या रखें, 23 जो अभी आया है 23, तो आ जाएगा। सॉल्व करो अच्छे से। अक्षिता का आंसर सही है, अंशित शेखर का आंसर 3.4, हाँ अप्रोक्सीमेट सही है, अक्षिता का एकदम करेक्ट आंसर है। तो इसको सॉल्व करोगे तो पी जीरो इक्वल टू हो जाएगा बच्चा लोग 3.53 kilo pascal. This is your answer. बहुत एनर्जी लग गया बच्चों इसको सॉल्व करने में। अमन, अच्छा अमन, कौन अमन? अमन सोनी कि अमन सिंह? अपराइज वाले अमन हो क्या? चलो ठीक है, डेली क्लास लिया करो बच्चों, वो मतलब टाइम वेस्ट मत करो। आपके स्कूल वाले प्रेशर डाल रहे होंगे, लेकिन ऐसे जगह समय दो, ऐसे जगह डेटा खर्च करिए, जीबी खर्च करिए जहां आपको फायदा मिले। पता चला आप गलत डायरेक्शन में अपना डेटा खत्म कर रहे हो, टाइम खत्म कर रहे हो, बाद में दिक्कत होगा। कोचिंग में आओगे तो बोलोगे सर ये छूट गया, हमारा वीडियो नहीं पढ़ पाए, ये नहीं। तो आप रेगुलर वे में फॉलो करते रहिए, आपके पास बहुत मतलब अच्छा चांस है। आप अपना कॉन्सेप्ट बार बार रिवीजन करते रहिए और मैक्सिमम मैं कवर करूंगा, लगभग मान करके चलिए पूरा फिजिकल मैं कवर कर लूँगा वीडियो के अकॉर्डिंग। फिर जैसे ही लॉकडाउन समाप्त होगा हमारा स्टार्टिंग ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से होगा, जो कि अदर जगह ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ाया जा रहा होगा। तो ठीक है बच्चों, हम लोग कंटिन्यू करते हैं अगला न्यूमेरिकल। अगला न्यूमेरिकल देखते हैं, बड़ा टाइम लग गया बच्चों इसको सॉल्व करने में। एक न्यूमेरिकल और हम करा देते हैं, उसके बाद कल फिर मिलेंगे। अगला न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट है बोर्ड के लिए। देखिए अगला न्यूमेरिकल क्या है।
ट्यूशन खुलेगा अक्षिता, जैसे ही लॉकडाउन समाप्त होगा कोचिंग स्टार्ट हो जाएगा। देखो लॉकडाउन के वजह से प्रॉब्लम तो है, लेकिन तब भी हम लोग मैक्सिमम कोशिश कर रहे हैं कि आप लोगों को बेटर कंटेंट और घर पर रह करके मिल जाए। बहुत हम लोग मतलब एक्स्ट्रा एफर्ट मेहनत कर रहे हैं, तो इसलिए मैनेज हो जाएगा, दिक्कत नहीं है। और ये जैसे ऑफलाइन का जो क्लास होता है वो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। भले ही कोई इतना फेंक ले कि अब ऑफलाइन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सारा ऑनलाइन है, कितना भी कुछ भी कर लिया जाए, ये लिख लिख करके जो पढ़ाने में वो ज़्यादा फीलिंग होता है। और जो ऐसे स्लाइड घुमा घुमा करके उड़ा उड़ा करके लोग पढ़ाते हैं उसका उतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है, बच्चे नोट से ही नहीं बना पाते हैं, बाद में दिक्कत होने लगता है। तो इसलिए आप लोग थोड़ा सा ग्राउंड स्टेट में पढ़िए, तब आपको समझ में आएगा। चलो बच्चों अगला न्यूमेरिकल हम करते हैं, देखते हैं कितने लोग इस न्यूमेरिकल को सॉल्व कर सकते हैं, देखते हैं कितने महारथी हैं जो इस न्यूमेरिकल को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एनसीईआरटी का ट्वेंटी क्वेश्चन है। कह रहा है a five percent solution, a five percent solution by mass, by mass of cane sugar, cane sugar मतलब C twelve H twenty two O eleven in water, in water has a freezing point, has a freezing point, has a freezing point of 273 kelvin. कह रहा है कि कोई सॉल्यूशन है जिसका freezing point 271 kelvin, sorry 271 kelvin है, ठीक है। चलो कह रहा है कैलकुलेट कर दो, calculate, calculate the freezing point, calculate the freezing point of a five percent, of a five percent glucose, of a five percent glucose in water, five percent glucose in water if the, if the freezing point of pure water, freezing point of pure, pure H two O water is 273.15 kelvin. ध्यान देना बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है। दो कंडीशन बन रहा है, एक 5% solution of cane sugar in H two O has freezing point इतना, calculate freezing point of 5% glucose in water if freezing point of pure water इतना दिया है। तो पहले जो गिवन है उसको हमें लिखना चाहिए। तो 5% सॉल्यूशन बाई मास का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ मैक्सिमम स्टूडेंट को पता है।
मैक्सिमम लोगों को पता है ना इसका मास कितना क्या होगा, इसका मीनिंग क्या होगा। 5 gram solute present in 100 gram solution, इसका मतलब तो यही हुआ ना। अरे भाई हम लोग स्टार्टिंग में कंसंट्रेशन टर्म में पढ़े हैं, तो इतना हुआ। इसका मतलब वेट ऑफ सॉल्यूट दिया है 5 ग्राम, वेट ऑफ सॉल्वेंट दे दिया है 95 ग्राम, क्योंकि 100 में से माइनस करो, और कैपिटल डब्ल्यू इक्वल टू दिया है 100 ग्राम। कोई दिक्कत, कोई प्रॉब्लम नहीं। अच्छा ये बताइए, हमें फ्रीजिंग पॉइंट बताना है, यानी हमें निकालना है T S dash. Freezing point, solvent का फ्रीजिंग पॉइंट हमने बताया था टी जीरो डैश, और सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट हमने बताया था टी एस डैश से रिप्रेजेंट करते हैं। तो टी एस डैश चाहिए, टी एस डैश चाहिए। क्या फार्मूला अप्लाई करते हैं? Delta T F equal to T zero dash minus T S dash. T zero dash दिया है, टी एस डैश पूछ रहा है, तो हमें ये निकालना पड़ेगा ना, तभी तो निकल पाएगा। तो हम पहले इसका निकालते हैं, इसका हम पहले, पहले कंडीशन का निकालते हैं। तो कैसे निकलेगा देखिए, delta T F, delta T F equal to बच्चों क्या होगा, T zero dash minus T S dash, और टी जीरो डैश वाटर यही है टी जीरो डैश, सॉल्वेंट का freezing point T zero dash से रिप्रेजेंट करते हैं, तो 273.15 माइनस टी एस डैश कितना है बच्चों, 271 है, तो 271 कर दो, सॉल्व करोगे तो आ जाएगा 2.15 इतना। अर्पित 269, वेरी गुड। इस क्वेश्चन को हम लोग कर चुके हैं, इस क्वेश्चन को कर चुके हैं, अर्पित का आंसर आ चुका है, वेरी गुड। इसका मतलब मेहनत कर रहे हो। अब देखो डेल्टा टी एफ हमें पता चल गया कितना, डेल्टा टी एफ हमें पता चल गया ये। अच्छा डेल्टा टी एफ अगर पता चलेगा तो हम के एफ निकाल सकते हैं, और जब के एफ पता चलेगा तभी हम जो है यहाँ टी एस निकाल सकते हैं, क्योंकि के एफ और के एफ दूसरी बात ये है कि केन शुगर और ग्लूकोज के लिए के एफ का वैल्यू कांस्टेंट होता है, मतलब जो के एफ केन शुगर के लिए होगा वही 5% ग्लूकोज के लिए के एफ कांस्टेंट है। तो अब ये बता दो बच्चों, delta T F equal to क्या होगा, K F dot molality, molality मतलब weight of solute divide by molecular weight of solute और weight of solvent in gram into कर दो थाउजेंड से, इंटू कर दो थाउजेंड से, तो रख दो ना, डेल्टा टी एफ आ चुका है 1.25 इक्वल टू। भैया वीडियो आप लोग फॉलो करते रहिए, बहुत लोग तो वीडियो ही नहीं फॉलो करते हैं, तो उनको आंसर कैसे आएगा।
के एफ आ गया, वेरी गुड। के एफ का वैल्यू आ चुका 2.15, के एफ यहाँ रख दो, डॉट 5 ग्राम है, divide by molecular weight of cane sugar, cane sugar का molecular formula C twelve H twenty two O eleven, यानी कितना 342 हो जाएगा। सॉल्व करोगे, वेट ऑफ सॉल्वेंट यानी 95 इंटू थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दो तो के एफ इक्वल टू हो जाएगा, बताइएगा 13.97 के एफ आ गया, kelvin kilogram mole inverse. Maximum लोगों को समझ में आ गया होगा, मैक्सिमम लोगों को के एफ का वैल्यू आ गया होगा। के एफ दोनों को सॉल्यूशन के लिए कांस्टेंट है, चाहे 5% केन शुगर हो चाहे 5% क्या हो ग्लूकोज सॉल्यूशन हो, के एफ का वैल्यू तो कांस्टेंट ही है। तो जब के एफ का वैल्यू बच्चों कांस्टेंट है तो आप क्या करोगे, आप के एफ का वैल्यू यहाँ रख दो। तो हम सेकंड सॉल्यूशन के लिए यानी for 5% glucose solution, 5% glucose solution के लिए हम सॉल्व करेंगे तो क्या फार्मूला लगाएंगे, delta T F equal to K F dot weight of solute divide by molecular weight of solute weight of solvent in gram into thousand. ये तो फार्मूला सेकंड के लिए फार्मूला लगा दो, कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या बताइए, सबको समझ में आया? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहां रख दो ना, यहां केवल वैल्यू ही तो पुट करना है। हाँ के एफ आ चुका है, अक्षिता का अंश, अक्षिता का आ चुका है। चलिए अब इसको खाली वैल्यू ही तो रखना है, तो delta T F equal to निकाल लो यहाँ से, delta T F equal to हो जाएगा के एफ का value 13.97, weight of, weight of solute, यहाँ भी ग्लूकोज का भी तो 5% है तो 5 ग्राम होगा, 5 डिवाइड बाई ग्लूकोज का मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है C six H twelve O six, यानी 180 मॉलिक्यूलर वेट हो जाएगा। तो 180 रख दो इंटू वेट ऑफ सॉल्वेंट कितना 95 इंटू थाउजेंड, थाउजेंड से मल्टीप्लाई करोगे तो delta T F equal to बच्चा लोग आ जाएगा कितना 4.08 केल्विन, डेल्टा टी एफ आ गया। अरे भैया डेल्टा टी एफ नहीं पूछ रहा है, हमसे पूछा जा रहा है क्या, टी एस डैश बता दो। क्या पूछा जा रहा है, टी एस डैश, यानी, यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ सॉल्यूशन हमसे पूछा जा रहा। तो delta T F equal to T zero dash minus T S dash, और यही हमसे पूछा जा रहा। टी जीरो डैश वाटर का पता है कितना दिया है 273.15, तो रख दो ना freezing point of glucose, glucose solution निकाल लो, निकल जाएगा कि नहीं। Freezing point of glucose solution T S dash इधर लाओगे उसको उधर ले जाओगे तो T zero dash minus delta T F, तो टी जीरो डैश कितना है 273.15 और डेल्टा टी एफ कितना आया है 4.08। सॉल्व कर लो बच्चा लोग तो 269.07 kelvin, this is your answer.
ये freezing point of solution for glucose 5 percent glucose solution आ चुका है। अंकित का आंसर सही है, अक्षिता, अर्पित, सभी लोगों का आंसर सही आया है। तो बच्चों लगातार दो घंटे से मैं लाइव क्लास ले रहा हूं, हमारा गला थोड़ा सा प्यास लग गया है, मैं अब बंद करने जा रहा हूं। कल फिर हम लोग सेम टाइम पर एनसीईआरटी एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 21 से कंटिन्यू करेंगे। लगभग मान करके चलिए दो वीडियो दो वीडियो अभी और लगेगा सॉल्यूशन चैप्टर का एनसीईआरटी सॉल्यूशन कराने में। उसके बाद मैं कंटिन्यू करूंगा बच्चों सॉलिड स्टेट, बहुत ही मज़ेदार चैप्टर। जैसे सॉल्यूशन चैप्टर इंटरेस्टिंग पढ़े हैं हम लोग, उसी टाइप से हम लोग सॉलिड स्टेट कंटिन्यू करेंगे। सॉलिड स्टेट के बाद इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के बाद केमिकल काइनेटिक्स, और लगभग लॉकडाउन तक मैं पूरा फिजिकल कवर कर लूँगा। ठीक है बच्चों, ओके, थैंक यू.